हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग करेंगे साइन से पूछे जाने बदे कुछ इंपोर्टेंट कोस्टन जो कि पिछले यह के एक्जाम में पूछे गए हैं तो दोस्तों यह कोस्टन बहुत इंपोर्टेंट हैं यह किसी इन सारे एकजाम में लोग स्टाट करते हैं। कि एंथर के द्वरा मालूम की जाती है तो वह सोनार नमसे नमक यंद ना पी जाती है। अगला कोस्टे रहा है जो प्रासऑ धुनियंत प्रासर नद पाया जाता है। अगला ध्वनी का बेक किसमे अधिक होता है तो इस पात में होता है, ओके दोस्तों नेक्स्ट कोस्टन है जो प्राणी अपनी आँखों के रूम में ध्वनी का उप्योग करता है तो बहुत चमगाद़, अगला दूर दर्जन टेवी के ध्वनी संकेत होते हैं, आप रती माड अगला कोस्टन है दोस्तों निमजित बस्तूं का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रियोग किया जाता है, तो यह सोनार, मतलब समूद्र में कोई बस्तू खो गई है तो उसको कैसे पता करेंगे सोनार से, अगला ध्वनी किस माध्यम से होकर नहीं गुजा सकती तो वो निर्वाद में, अगला सोर को किस में माप आ जाता है, तो सोर को, यह कह सकते साउंड को डेसिबल में माप आ जाता है, नेक्ट कोस्टने परासरब तरंग की आपरती कितनी होती तो 20,000 किलो हाट्स के उपर, अग्ला कुश्षन दोस्तों है पर सिकार पर बादाउं का पता लगाने के लिए तो दोस्तों अधवा डाल्फिन किस पर इगटना का प्रियों करता है तो परती दोणी निरदारान का प्रियों करता है अगला ध्वनी की नियुंतम तीवरता जो एक सामाने मानव कान पैचान की सकता है तो ब्यक्तिकी की जाती है दस डेसीवल के रूब में है अगला दुस्तों सीट काल में हैंट परंप का पानी गरम होता क्योंकि प्रतवी के बिततामान बायु मंडल के तामान से अधिक होता है अगला ध्वनी तरंग का सबसे अधिकतम बेक किसमें होता है तो ठोस में का अग्ला को सिंकर और था से दो बीच ह मyas को मनूस की धनयर के इनव डान के किस सीमा में होती यह तो लौ यह से튼 से मनूसकी कि सामाने पर हम आधिक्तम साइज सुरुता सीमा होती सतर से पचासी डेसीबल तक अगला कमपन सील रज्जू के ब्योवर का दन करने के लिए कि सुपकरण का प्रियोग किया जाता तो सोनो मीटर नेक्स्ट है दोस्तों कोशन भारत में सुईकार दोनी पदूसन इसतर की सीमा है 40-45 डेसीबल के बीच चलिए दोस्तों हम लोग कुछ और कोशन करते हैं ग्सट है नेक्सरकूशन दोस्तों CT RAM डिस्क को पढ़ने में मोखितत किस की जरूत पढ़ती तो लेजर की रान की working कै Speaker 1 अगला है दोस्तों सिख्चम के लिए लालवत्ती का प्रियोग क्यों किया जाता है तो क्योंकि माध्यम में निम्न प्रकीड़न होता है अगला सूर के प्रकास का कौन सा भाग और कुकर को गर्म करता है तो अबरक्त अगला दोस्तों आकास का रंग नीला क्यों दिखाई देने नीला दिखाई देने का कारण क्या है प्रकास पकीड़ना अगला है स्वेद प्रकास को भिन-भिन रंगों में बिबक करने के लिए किसका प्रियोग किया जाता है तो प्रेजम का प्रियोग किया जाता है अग्ला दोस्तुन मालक तर मिलीजत कि दोस्त को ठीक किया जा सकता है शाही अफ को प्रियोग करके अग्ला दोस्तुन प्रिकास के परिझेपन का अध्यां रिखेशन का प्रियोग क्या आतता तो इसप्रेक्टोमीटर अगला जल से भरा तलाप कम घहरा दिखाई देने का कारण क्या है अगला जूम लेंस क्या होता है तो यह एक परिवर्थी भोकस दूरी बाला लेंस होता है अगला प्रकास किरण पुझ जो अतन दिसिक होते हैं तो क्या कला आते हैं लेसर अगला प्रकास में उड़ जा आप तन गोल पर निर्बन नहीं करती है अगला पार्दासे जल के बीतर पड़ी होगी किसी मचली को दूर से सूट करना इसका कारण है अब बरतन नेच्ट कोशन है आप अपर्टक लेंद वासता में क्या होता है तो उत्ता लेंद लेंद होता है अगला काले बस्तरों के मुकाबले सोगत बस्तर सीतल क्यों होते हैं जो जो भी प्रकास पहुंचता है वो उसे परावार्दिक कर देता है अगला कोशन है दोस्तों फोटोग्राफी में मुख रंग होते हैं मुख रंग कौन से होते हैं तो लाल नीला और हरा अगला है बहानों के अगर दीपों में किस प्रकार के दरपन का प्रियों किया जाता है तो अपतल दरपन का प्रियों किया जाता है तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगए तो फ़ली समाज चानल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक और जरू करें अगर आपको पसंद आए तो दोस्तों आपको ये वीडियो में हम लोग कुछ और कोशन करेंगे जो कि किसी भी एक्दाम के लिए इंपर्टन होंगे